Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो कि neet ug counselling के रिगार्डिंग है। तो अभी जैसे कि आपको पता है सेकंड राउंड का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो गया है। तो उसके बाद आज नाइनटीन्थ ऑफ अगस्त को आ, दो नोटिस जो है वो यहाँ पर रिलीज हुए हैं। एक आपका अपग्रेडेशन से रिलेटेड है और दूसरा आपका रिजाइनेशन से रिलेटेड है, ठीक है। तो उसके बारे में जो हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को इस वीडियो में समझने वाले हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। और जिसने भी इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था या फिर मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट करने की सोच रहे हो, ठीक है। तो ये 19 अगस्त इसमें आप डेट देख सकते हो, आज का नोटिस है। और urgent attention candidates and colleges, ठीक है, तो दोनों के लिए यहाँ पर नोटिस है, कैंडिडेट्स के लिए भी और कॉलेज के लिए भी। तो ये वाला जो नोटिस इसमें लिखा है कि reporting for round of UG counselling 2023 started yesterday, that is on eighteen of August, ठीक है। तो कल 18 तारीख से जो है आपकी रिपोर्टिंग स्टार्ट हो चुकी है राउंड टू की। As mentioned in the counselling scheme, the candidates who did not upgraded get upgraded in round 2 and want to resign their seat of round 1 can do so within the period 2 pm of 19th of August up to 6 pm of 21st August without forfeiture of security deposit. ठीक है, तो देखो कहने का मतलब ये है कि ऐसे कैंडिडेट जिसने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट किया था एंड राउंड टू में अपग्रेड करने का सोचा था, ठीक है, और राउंड वन में सपोज अगर आपने एडमिशन ले लिया है, ठीक है, आपके पास अभी भी राउंड वन वाली सीट है एंड राउंड टू में सपोज आपकी सीट जो वो अपग्रेड नहीं हो पाई, राउंड टू में भी आपको सेम ही कॉलेज अलॉट हुआ है या फिर सेम ही कॉलेज आपके पास अगर है, तो आप जो है अपनी सीट पर से रिजाइन दे सकते हो अगर आप चाहते हो, ठीक है। तो इन केस ऐसे जो भी कैंडिडेट हैं जिनको राउंड वन में जो सीट मिली थी, उन्होंने सोचा कि अभी हम एडमिशन ले लेते हैं राउंड वन में और राउंड टू में अपग्रेड हो जाएगा तो अच्छी बात है। लेकिन इन केस अगर आपके साथ ऐसा हुआ है कि राउंड टू में भी अगर आपने पार्टिसिपेट किया पार्टिसिपेट किया था और राउंड टू में अगर आपकी सीट अपग्रेड नहीं हो पाई है और वही सेम कॉलेज अभी भी आपके पास है जिसमें राउंड वन में आपने एडमिशन लिया था, तो आप उस पर से रिजाइन कर सकते हो without forfeiture of security deposit. यानी कि आपका जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है, चाहे वो टेन थाउजेंड का हो, फाइव थाउजेंड का हो या टू लाख रुपीस का हो, तो वो आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट फोरफीचर नहीं होगा। फोरफीचर मतलब कि जब्त नहीं होगा, ठीक है, वो पैसे आपको वापस मिल जाएंगे सिक्योरिटी डिपॉजिट की अगर आप अभी भी चाहते हो राउंड वन वाली सीट पर से रिजाइन करना। तो उसके लिए इन्होंने डेट दी है उन्नीस अगस्त दोपहर दो बजे से, मतलब आज से स्टार्ट हो गया है, और इक्कीस अगस्त दो हज़ार तेईस यानी कि शाम को छः बजे तक जो है इक्कीस अगस्त तक आप अपनी सीट पर से रिजाइन कर सकते हो। बेसिकली आपको कॉलेज ही जाना पड़ेगा सीट रिजाइन करने के लिए जहां पर आपने एडमिशन लिया था राउंड वन में, इन केस अगर आपको वहां पर रिजाइन करनी है, ठीक है। और राउंड टू में देखो जिसने पार्टिसिपेट नहीं करा है उसके बारे में ये इन्फॉर्मेशन नहीं है, और ये सिर्फ उन्हीं के लिए जिन्होंने राउंड टू में पार्टिसिपेट किया था अपग्रेड सीट अपग्रेड करने के लिए। उसके बाद ये लिखा है कि after which they will be considered as part of round two and same rules will apply on them as applicable for round two of counselling, ठीक है।
मतलब ये है कि 21 अगस्त तक अगर आप कर लेते हो अपनी सीट पर से रिजाइन अगर आप करना चाहते हो तो ठीक है, अगर नहीं करते हो तो फिर राउंड टू के बाद जो भी राउंड टू से जो लगने वाले रूल्स हैं वो आपके ऊपर लगेंगे। कहने का मतलब है कि 21 अगस्त की डेट के बाद अगर आप रिजाइन करने के लिए जाते हो तो सिक्योरिटी डिपॉजिट आपका यहाँ पर वापस नहीं किया जाएगा, ठीक है। Hence any resignation after 6 PM will be treated as exit with forfeiture of fees. वही सेम चीज़ है, आपकी फीस जो है सिक्योरिटी फीस वो आपको वापस नहीं दी जाएगी, चाहे वो टू लाख रुपीस आपने पे करिए या फाइव थाउजेंड करिए या टेन थाउजेंड करिए। ओके, और candidates are advised to ensure that their resignation letter is generated online by the allotted college, failing which the resignation will be treated as null and void, ठीक है। तो ये है कि जैसे आप कॉलेज में जा रहे हो अपना रिजाइनेशन के लिए, आ, उनको बोलते हो कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन को कि हमें जो है अपना एडमिशन कैंसिल करवाना है, तो उनकी तरफ से जो है जो लेटर है वो एमसीसी के पोर्टल पे उनकी तरफ से कॉलेज वालों की तरफ से रिजाइनेशन लेटर आपका जनरेट हो जाना चाहिए, सो that कि वो एमसीसी के पास पहुंच जाए। अगर ऐसा नहीं होगा तो उस केस में आपका रिजाइनेशन एक्सेप्टेबल नहीं माना जाएगा, ठीक है, उसे नल एंड वॉइड मानेंगे। In such a case candidate will be deemed to occupy the seat still and rules of round two apply, ठीक है। अगर मान लो रिजाइनेशन लेटर ऑनलाइन जनरेट नहीं होता और वो एमसीसी के पास नहीं पहुंचता है तो उस केस में आपका रिजाइनेशन जो है लीगली नहीं माना जाएगा कि आपका हंड्रेड परसेंट जो है रिजाइनेशन एक्सेप्ट कर लिया गया, और उस केस में फिर वही सेम चीजें होंगी कि आपकी जो राउंड वन वाली सीट है वो आपके पास ही रहेगी। और ऐसा मानते हुए राउंड टू के जो भी रूल्स हैं, मतलब फिर आप उसके बाद अगर कोशिश करते हो सीट छोड़ने की या सपोज मॉपअप राउंड में सीट छोड़ने की कोशिश करते हो तो आपकी जो सिक्योरिटी फीस है वो आपको यहाँ पर वापस नहीं मिलेगी। Any letter other than resignation letter generated through online portal will not be considered as resignation letter, ठीक है। तो वही सेम चीज़ है कि रिजाइनेशन लेटर जनरेट करना बहुत ज़रूरी है। अब नेक्स्ट चलते हैं हम लोग दूसरा जो नोटिस है, ठीक है, ये भी उन्नीस अगस्त दो हज़ार तेईस को आया है। तो as approved by the competent authority, MCC of DGHS has provided benefit of upgradation from round 2 to round 3 of UG counseling for the academic year 2023. In this regard, candidates may note the following points. ठीक है, तो देखो इस बार बेसिकली हो क्या रहा है, मतलब इन्होंने एक फैसिलिटी आपके लिए इस साल से स्टार्ट की है, वो है क्या कि राउंड टू से आप राउंड थ्री में अपग्रेडेशन के लिए जा सकते हो। अभी तक पिछले साल तक देखो क्या होता था कि फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में आपने पार्टिसिपेट किया, जो सीट आपको मिली ठीक है, और वो सीट के बाद अगर आप अपग्रेडेशन करना चाहते हो तो आप राउंड टू में पार्टिसिपेट कर सकते थे। लेकिन राउंड टू में जो आपको फाइनल सीट मिल गई, ठीक है, और अगर मान लो राउंड टू में आपको पहली बार सीट मिली, फ्रेश सीट मिली, तो भी आपकी वही सीट रहेगी, या फिर फर्स्ट राउंड वाली सेकंड राउंड में अपग्रेड हो गई तो वो भी वही रहेगी। लेकिन इस बार क्या हो रहा है कि जो आपका मॉपअप राउंड है या राउंड थ्री है या राउंड थर्ड है, तो उस वाले राउंड में भी आपकी सीट अपग्रेड हो सकती है अगर जो आपको राउंड टू में कॉलेज मिला है उस वाले से, ठीक है। तो राउंड टू में अभी जो भी आपको सीट अलॉट हो गई है तो आप उस पर अपना एडमिशन ले सकते हो एंड राउंड थ्री में फिर से पार्टिसिपेट कर सकते हो अपनी राउंड थ्री में सीट को अपग्रेड करने के लिए। तो ये इस बार की काउंसलिंग का एक नया फीचर है, तो उसी के बारे में डिटेल्स दिए, प्लीज अच्छे से समझ लेना क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है।
ओके, तो इसमें ये लिखा है कि round one candidates who did not get upgraded in round two and want to participate in round three of UG counselling may fill choices for upgradation in round three since their willingness will be taken as yes automatically. ठीक है, कहने का मतलब क्या है कि ऐसे कैंडिडेट्स, ठीक है, जिनको राउंड वन में सीट मिली थी लेकिन उनकी राउंड टू में सीट अपग्रेड नहीं हो पाई है और वो चाहते हैं राउंड थ्री में अपग्रेड करना, तो वो अपनी जो है चॉइसेस फिल कर सकते हैं राउंड थ्री में अपग्रेडेशन के लिए। ठीक है, अगर आप चॉइसेस फिल कर दोगे तो आपकी जो चॉइसेस हैं वो ऑटोमेटिकली जो है आपके यस की तरह ले लिया जाएगा उनको। उसके बाद है fresh allotted candidates of round two may fill choices for upgradation in round three by giving willingness as yes at the time of reporting for round two seat at the allotted college. तो राउंड टू में अभी जिसको पहली बार सीट मिली है, आपने सपोज राउंड वन में पार्टिसिपेट करा था, आपको सीट नहीं मिली, या फिर आपने राउंड वन में पार्टिसिपेट ही नहीं किया था, डायरेक्टली राउंड टू में अगर पार्टिसिपेट किया है, तो अगर आपको राउंड टू में जो सीट मिली हुई है उसके बाद भी आप राउंड थ्री में पार्टिसिपेट कर सकते हो अपनी सीट को अपग्रेड करने के लिए। ठीक है, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, जब आप कॉलेज में जाओगे रिपोर्टिंग के लिए तो वहां आपसे पूछा जाएगा, आपसे विलिंगनेस मांगी जाएगी, मतलब कि आपकी इच्छा क्या है कि क्या आप राउंड थ्री में पार्टिसिपेट करोगे या आपको कॉलेज वालों को बताना होगा, या फिर वो जो भी फॉर्म वगैरह फिल करवाएंगे उसमें आपको यस करके मेंशन करना होगा। उसमें लिखा होगा जैसे कि do you want to participate in round three for seat upgradation, तो आपको उसमें यस करना होगा। अगर आप कर देते हो तो फिर आप एलिजिबल हो जाओगे राउंड थ्री में अपग्रेडेशन के लिए। ठीक है, उसके बाद है round one and round two candidates who are satisfied with their allotted seat and do not want to get upgraded in round three may not fill fresh choices in round three. ठीक है, तो देखो बेसिकली है क्या, राउंड थ्री में आपके पास ऑप्शन आएगा फ्रेश चॉइस फिल करने का। ठीक है, तो अगर आपको राउंड वन में जो भी सीट मिले या राउंड टू में जो भी सीट मिले, अगर आप उससे कंप्लीटली सेटिस्फाइड हो और आप राउंड थ्री में नहीं चाहते हो अपनी सीट को अपग्रेड करना या कॉलेज को चेंज करना, तो आप राउंड थ्री में अपनी कोई भी चॉइस फिलिंग नहीं करेंगे। ठीक है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपको अपग्रेड करवानी है अपनी सीट राउंड थ्री में, भले ही आपको राउंड वन में कॉलेज मिला हो, राउंड टू में अपग्रेड ना हो पाई हो, या फिर राउंड टू में जो आपको सीट मिली है उससे राउंड थ्री में आप अपग्रेड करवाना चाहते हो, तो उस केस में राउंड थ्री में जो है आपको फ्रेश चॉइस फिलिंग करनी होगी। तो अभी जो नेक्स्ट राउंड होगा उसकी डिटेल्स मैं आपको टाइम टू टाइम बता दूंगा कि लाइक फ्रेश चॉइस वगैरह कब फिल होंगी, तो उस टाइम पे आपको अपनी चॉइस फिलिंग करनी होगी। और एक बार अगर आप चॉइस फिल करके सेव कर देते हो और उसके बाद जब वो लॉक हो जाती है तो इसका मतलब है ऑटोमेटिकली आप राउंड थ्री में एंटर हो चुके हो सीट अपग्रेडेशन के लिए। ठीक है, और एक चीज ये ध्यान रखना कि राउंड थ्री में जब आपको सीट अपग्रेड होते हुए मिलेगी तो आपको वहां पर कॉलेज ज्वाइन करना ही पड़ेगा, एंड इन केस नहीं करोगे तो आपकी सिक्योरिटी फीस फिर जो है वो आपको वापस नहीं दी जाएगी। तो ये भी इसके लिए कंडीशन है। तो जो भी आपको करना है बहुत स्मार्टली करना है। अगर आप सच में चाहते हो कि आपकी सीट अपग्रेड हो तभी आप चॉइसेस को फिल करना, और राउंड थ्री में फालतू की चॉइसेस बिल्कुल नहीं फिल करनी है। अगर चाहते हो कि आपकी सीट अपग्रेड हो तो ऐसे ही कॉलेज आपने सेलेक्ट करने हैं जो आपको लगता है कि मेरे को अगर इनमें से कोई भी कॉलेज मिलेगा तो मैं आराम से इसमें एडमिशन ले लूंगा। ठीक है, तो ये चीज है।
उसके बाद है however round one round two candidates should note that they have to remain in system and should be holding their seat to fill choices in round three. तो कहने का मतलब है कि राउंड थ्री में भले ही आप पार्टिसिपेट कर रहे हो, ठीक है, लेकिन आपने राउंड वन में अगर सीट ली है या राउंड टू में जो आपको सीट मिली है उस सीट पर आपको बने रहना होगा, यानी कि एडमिशन तो लेना ही लेना है, आप एडमिशन को नहीं छोड़ सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपकी सीट अपग्रेड हो जाए राउंड थ्री में तो आपको क्या है, एडमिशन लेकर रखना पड़ेगा राउंड वन और राउंड टू वाली सीट पर, तब तक जब तक आपकी चॉइस फिलिंग नहीं हो जाती। क्लियर है? लेकिन ऐसे जो कैंडिडेट, अभी जो हमने देखा रिजाइनेशन वाला अपडेट, ऐसे जो कैंडिडेट है जो राउंड वन की सीट पर रिजाइन देना चाहते हैं तो वो रिजाइन तो दे देंगे, ठीक है। रिजाइन देने के बाद फिर मॉपअप राउंड में क्या होगा, मतलब कि उनको दोबारा से सिक्योरिटी डिपॉजिट करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा, इसके बारे में अभी मुझे कंफर्मेशन नहीं है, ठीक है। तो ये है कि जब आप मतलब या तो राउंड वन से अगर आपको बाहर होना है तो कहने का मतलब यही है कि आप पूरी काउंसलिंग से बाहर होना चाहते हो, और जब राउंड थ्री में आपके पास ऑलरेडी अपग्रेड करने का ऑप्शन आ रहा है तो फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है ना। तो आप इजीली जो है यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हो राउंड थ्री में, राउंड वन में अगर आपको सीट मिल गई उसको अपग्रेड करने के लिए। उसके बाद लिखा है कि if a candidate has resigned round one या राउंड टू सीट, ही या she will have to pay full fee again to participate in round three, ठीक है। चलो देखिए क्या मतलब कंफर्म हो गया, ये अगली लाइन में इन्होंने मेंशन कर ही दिया कि राउंड वन या राउंड टू की अगर आपने सीट जो ली होगी उसे अगर आप रिजाइन कर देते हो तो राउंड थ्री में अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो उस केस में आपको पूरी फीस पे करनी होगी, मतलब security fees plus registration fees. तो सिक्योरिटी फीस सपोज जैसे टेन थाउजेंड है, फाइव थाउजेंड या टू लाख है, मतलब जनरल ओबीसी और एस सी एस टी ये सब अलग अलग कैटेगरीज या फिर डीम्ड के लिए, और उसके साथ साथ जो आपका वन थाउजेंड रुपीज या फाइव हंड्रेड रुपीज या फाइव थाउजेंड रुपीज जो आपकी registration फीस है वो आपको पूरा अमाउंट पे करना होगा फ्रेश registration के लिए, ठीक है। तो बेसिकली होगा क्या कि जैसे मान लो राउंड वन वाली अगर आप सीट इक्कीस अगस्त तक रिजाइन करते हो तो सिक्योरिटी फीस तो वो वाली आपको वापस मिल जाएगी, लेकिन राउंड थ्री में अगर आपको दोबारा से पार्टिसिपेट करना है तो दोबारा से आपको सिक्योरिटी फीस यहाँ पर साथ में देनी होगी, ठीक है। तो राउंड थ्री के बाद आप जैसे जैसे पार्टिसिपेट करते रहोगे तो उसका रूल वही वाला सेम चलता रहेगा और बाकी राउंड वन वाली जो फीस है वो आपकी ऑटोमेटिकली वापस आ जाएगी, अभी नहीं आएगी, काउंसलिंग खत्म होने के बाद आएगी, ठीक है। तो ये था। और उसके बाद लिखा है कि any round two candidate who wants to resign may exit with forfeiture before the choice filling of round three start, ठीक है। तो देखो राउंड टू में तो सेम कंडीशन है कि भाई राउंड टू वाले कैंडिडेट अगर सीट को रिजाइन करते हैं तो वो कर सकते हैं काउंसलिंग से बाहर, मतलब राउंड टू वाली जो सीट है उससे बाहर हो सकते हैं, लेकिन उनकी जो फीस है सिक्योरिटी फीस वो उनको वापस नहीं दी जाएगी और वो कैंडिडेट तब तक ही बाहर हो सकते हैं राउंड टू वाली सीट से जब तक राउंड थ्री की चॉइस फिलिंग स्टार्ट नहीं हो जाती। उसके बाद लिखा है कि there will be no option of resignation after the start of choice filling of round three. जैसे ही राउंड थ्री की चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगी तो राउंड टू वाली जो आपकी सीट है आप उस पर से रिजाइन नहीं कर पाओगे।
उसके बाद है if a candidate does not join the allotted seat of round two round three there will be exit with forfeiture. तो वही सेम चीज है, राउंड वन के बाद तो ये होना ही है। राउंड टू में अगर आप एग्जिट कर रहे हो या राउंड थ्री में एग्जिट कर रहे हो तो आपको फिर पेनाल्टी लगेगी, मतलब सिक्योरिटी फीस आपकी वापस नहीं की जाएगी। और उसके बाद अगर आप फिर फर्दर किसी राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो फिर से पूरा अमाउंट पे करके आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। फिर ये लिखा है कि candidates who have exited with forfeiture in round three will not be able to participate in stray vacancy round and any further round. Hence, exit with forfeiture candidates of round three will be eliminated for from counseling. तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई जो थर्ड राउंड होने वाला है, अगर थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हो तो या तो उससे उसके बाद पार्टिसिपेट आगे करते जाना, और थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट करने के बाद अगर आपको थर्ड राउंड वाली जो सीट मिलती है उस पर से आप जो है रिजाइनेशन दे देते हो या बाहर हो जाते हो थर्ड राउंड वाली सीट पे, आ, सीट से छोड़कर उसको, तो आपके बाद जो उसके बाद जो राउंड थ्री के बाद जो भी राउंड होगा, जैसे स्ट्रे वैकेंसी राउंड या मान लो उसके बाद भी कोई स्पेशल स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है, तो आप फिर उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। तो राउंड थ्री से बाहर होना is like मतलब कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड टास्क है फिर। तो राउंड थ्री से बिल्कुल भी बाहर नहीं होना। अगर आप राउंड थ्री में पार्टिसिपेट कर रहे हो तो उसके बाद अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तब आप कर सकते हो, लेकिन राउंड थ्री से आप बाहर जो है बिल्कुल भी मत हो जाना, अदरवाइज फिर आगे के जो भी राउंड है, आगे की जो भी पॉसिबिलिटीज हैं वो आपकी सारी खत्म हो जाएंगी। तो ये आपकी कंप्लीट डिटेल्स थी अपग्रेडेशन और रिजाइनेशन से रिलेटेड। I hope एक एक पॉइंट अच्छे से क्लियर समझ आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट है लाइक तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो। आगे जितने भी मॉपअप राउंड वगैरह हो, कुछ भी जो भी होगा उसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। Okay, so thank you and have a nice day.